इंग्लिश में अगर आपको बताना है कि आपके पास क्या क्या है, आपके पास कौन सी चीज़ है, कोई भी ऑब्जेक्ट हो, वो आपके जो बॉडी पार्ट्स हैं ना, उनको इंग्लिश में बताना हो कि मेरे दो कान हैं, दो आँखें हैं, दो हाथ है, इनको अगर इंग्लिश में बताना हो। दूसरी चीज़ आपके भाई बहन हैं, फ्रेंड है, ऐसा कुछ बताना हो तो पास होने के सेंस में हम यूज़ करते हैं To have का। To have as a main verb इसका यूज़ होता है, यानी कि मुख्य क्रिया के रूप में। तो यहाँ पर जो To have को लेकर इम्पॉर्टेंट जो कॉन्सेप्ट है उनको बहुत ही ईजी तरीके से यहाँ पर मैं बताऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। To have जो है एज अ मेन वर्ब इसका यूज़ किया जाता है सेंटेंसेस में, पास है के सेंस में। आपके पास क्या है तो हमको have verb का यूज़ करना पड़ता है। टेंसेस के अकॉर्डिंग हम इसका इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि प्रेजेंट टेंस है ना, उसमें भी यूज़ होता है, पास्ट में भी यूज़ होता है, फ्यूचर में भी यूज़ होता है। जो भी मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स जो होती है उनके साथ भी To have verb का यूज़ होता है। तो चलिए एक एक करके सिंपल वे में सीखते हैं। देखिए यहाँ पर है has have, हैज़ और हैव, फिर आपको ऑब्जेक्ट लगाना है। मतलब To have का यूज़ हम मेन वर्ब के रूप में कर देंगे और उसके बाद कोई ना कोई ऑब्जेक्ट आएगा, कोई ना कोई चीज़ आएगी, थिंग आएगी। मतलब आप यहाँ पर कोई अदर मेन वर्ब का यूज़ नहीं करेंगे, अन्य मुख्य क्रिया का यूज़ नहीं करेंगे। तो has have का प्रेजेंट टेंस में पास है के सेंस में यूज़ हो जाएगा। कहाँ पर हैज़ लगेगा, कहाँ पर हैव लगेगा, यानी जो हैज़ है ना वो लगेगा सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ और हैव लगेगा प्लूरल सब्जेक्ट के साथ। आई के साथ हैव लगता है। देखिए यहाँ पर हैड है, फिर ऑब्जेक्ट आ जाएगा पास था के सेंस में। है जब आ जाता है ना तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि प्रेजेंट टेंस की बात हो रही है, और था जब आ जाता है तो आपको पता चल जाना चाहिए कि यहाँ पर पास्ट टेंस का सेंस जा रहा है। तो पास था के सेंस में हैड आ जाएगा, प्रेजेंट में has have पास है के सेंस में, और फ्यूचर में अगर आपके पास कोई वस्तु या चीज़ होगी, ऐसा कुछ आपको बताना है तो will have का आप यूज़ करेंगे सारे सब्जेक्ट के साथ, हैड का सारे सब्जेक्ट के साथ आप यूज़ करेंगे। Will have sense देगा, पास होगा। समझ में आ गया कि has have यानी कि आपके पास कोई चीज़ है, वस्तु है, हैड यानी कि आपके पास कुछ था, will have यानी कि आपके पास कुछ होगा। तो ये प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर ये स्ट्रक्चर चलेगा आपका पास होने के सेंस में। कुछ एग्जाम्पल्स देख लेंगे सिंपल वे में। देखिए यहाँ पर है का सेंस आएगा, मतलब कि प्रेजेंट टेंस की बात हो रही है। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का ये To have verb वाला पार्ट होता है। था यानी कि पास्ट की बात हो रही है, फ्यूचर यानी होगा, होगा फ्यूचर। क्लियर है? अब देखिए I have a pen, मतलब मेरे पास पेन है, मेरे पास पेन है प्रेजेंट में, हैव आ गया।
फिर है आई हैड अ पेन, यानी मेरे पास पेन था। हैड आ गया तो आप इसको ट्रांसलेट करेंगे कि मेरे पास पेन था, आई हैड अ पेन। इस तरीके से आप सेंटेंसेस बनाएंगे। फिर देखें होगा, I will have a pen, future में मेरे पास पेन होगा। तो इस तरीके से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, तीनों टेंसेस की सेंटेंस बना सकते हैं और तीनों में आप ट्रांसलेट करें, सेंटेंसेस बनाएं, सीखें, समझें और रिवाइज करें, प्रैक्टिस करें। देखिए आई हैव अ कार, मेरे पास कार है। क्या है? मेरे पास कार है। आई हैड अ कार, मेरे पास कार थी, पास्ट में, प्रेजेंट में हैव, पास्ट में थी। I will have a car, मेरे पास कार होगी फ्यूचर में, मेरे पास कार होगी फ्यूचर में। आई हैव अ कंप्यूटर, मेरे पास प्रेजेंट में क्या है? कंप्यूटर है। आई हैड अ कंप्यूटर, मेरे पास कंप्यूटर था, हैड आ गया यहाँ पर, ठीक है। ये हैव और हैड और will have main verb का यहाँ पर काम करती है। I will have a computer, मेरे पास कंप्यूटर होगा फ्यूचर में। आई हैव अ मोबाइल, मेरे पास मोबाइल है, मेरे पास मोबाइल था। I had a mobile, I had a mobile, मेरे पास मोबाइल था। I will have a mobile, मेरे पास मोबाइल होगा फ्यूचर में। वी हैव एवरीथिंग, हमारे पास सब कुछ है। We have everything. We had everything, हमारे पास सब कुछ था, हमारे पास सब कुछ होगा। We will have everything, we will have everything, हमारे पास सब कुछ होगा, हमारे पास सब कुछ है। वी हैव एवरीथिंग, हमारे पास सब कुछ था। वी हैड एवरीथिंग, हमारे पास सब कुछ होगा। We will have everything, we will have everything. He has a bike, अब यहाँ पर हैज़ आ गया है। देखिए यहाँ पर मैंने मेंशन किया है हैज़ और हैव का यूज़, बाकी तो हैड और will have का है ना, सारे सब्जेक्ट के साथ आपको यूज़ करना है। ही, she, it और सिंगुलर सब्जेक्ट होंगे ना, वहाँ पर आप हैज़ का यूज़ कर देंगे। याद कर लें, ही, she, it और singular subject. I, we, you, they plural subject के साथ आप हैव मेन वर्ब का यूज़ करेंगे। आई के साथ हैव लगेगा, we have, you have, they have, इस तरीके से। सिंगुलर नेम होगा तो जैसे Ram has, Sita has, plural name होंगे तो हैव आ जाएगा। क्लियर है? ही हैज़ अ बाइक, तो हैज़ लगा दिया जैसे ही है ना, इसलिए ही सब्जेक्ट है, तो ही हैज़ अ बाइक यानी उसके पास बाइक है, उसके पास बाइक थी तो ही हैड अ बाइक, उसके पास बाइक होगी, he will have a bike, he will have a bike. तो इस तरीके से आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, मतलब तीनों टेंसेस के ऐसे सेंटेंसेस बनाएं हैव को लेकर और उनकी प्रैक्टिस करें। नेक्स्ट देखते हैं अगला जो स्ट्रक्चर है, हैव का सेंस आपको समझ में आ गया कि पास होने के सेंस में हम हैव का यूज़ करते हैं। अब यहाँ पर मे के साथ अगर हैव लग जाता है तो क्या सेंस आता है? मे जो होता है शायद, शायद का सेंस देता है, ठीक है, संभावना का सेंस देता है। तो शायद मे का सेंस लेंगे आप, शायद मे, और हैव यानी पास है, तो शायद पास है, ऐसे बन जाएगा। मे मॉडल आपने अलग से सीखे हैं जो प्रीवियस क्लासेस थी उनमें, तो may have शायद पास है, फिर ऑब्जेक्ट आ जाएगा। हम ऐसे दिखाते हैं कि शायद है उसके पास, सामने वाले के पास, जो मतलब हम अंदाज़ा लगाते हैं कि शायद ऐसी पॉसिबिलिटी है कि उसके पास ये होगा, पास है या पास होगा, ये सेंस देगा may have. शायद पास है या शायद पास होगा, दोनों ही करेक्ट है। शायद उसके पास पैसे हैं, शायद है, ऐसी संभावना है, पॉसिबिलिटी है, हम अंदाज़ा लगा रहे हैं कि शायद उसके पास पैसे हैं। He may have money, he may have money. हमें डाउट है शायद उसके पास हो भी ना भी हो, तो पॉसिबिलिटी है, यहाँ फिफ्टी टू सेवेंटी मान सकते हैं। He may have a car, शायद उसके पास कार है, शायद उसके पास कार है। शायद उसके पास बाइक है, he may have a bike, शायद उसके पास बाइक है। देखिए यहाँ पर मे के बाद हैज़ नहीं लगेगा, मे के साथ हैव ही लगेगा, तो सारे सब्जेक्ट के साथ आप may have का यूज़ करें। He may have mobile, शायद उसके पास मोबाइल है, शायद उसके पास मोबाइल है या शायद उसके पास मोबाइल है, मतलब अंदाज़ा ऐसे लगा रहे हैं। तो he may have a brother, शायद उसके एक भाई है, शायद उसके भाई है। जैसे मैंने बताया बॉडी पार्ट्स के लिए भी आप हैव का यूज़ करते हैं, ठीक है, ब्रदर सिस्टर भाई बहन रिलेशन बताने के लिए भी आप हैव का यूज़ करते हैं, हैज़ हैव का। तो he may have a brother, शायद उसके एक भाई है, ऐसा हम संभावना दिखा रहे हैं। तो क्लियर हो गया होगा, मे के साथ अगर हैव लग जाता है। शायद उसके, शायद उसके पास तुम्हारा लैपटॉप है, he may have your laptop, he may have your laptop, शायद उसके पास तुम्हारा लैपटॉप है। इस तरीके से आप may have का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट स्ट्रक्चर देखें आप, may have के साथ देख लिया, मे और हैव। अब यहाँ पर मस्ट के साथ हैव लगा है, क्या है, मस्ट के साथ। मस्ट का मतलब सेंस जाएगा ना, मतलब मीन्स कि सेंस लेते हैं हम, ज़रूर, ज़रूर के सेंस में लेते हैं, ज़रूर ही, निश्चित ही। हैव का मतलब होना, पास होना, तो ज़रूर ही उसके पास है, ज़रूर ही पास होगा, ऐसा सेंस जाएगा। ज़रूर का सेंस जाएगा, पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है। मे जो है उसमें मस्ट से कम पॉसिबिलिटी होती है और मस्ट में बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि उसके पास ज़रूर ही है, ऐसा। ही मस्ट हैव मनी, उसके पास ज़रूर पैसे हैं, उसके पास ज़रूर पैसे हैं। He must have a car, उसके पास ज़रूर क्या है, कार है, निश्चित ही उसके पास कार है, निश्चित ही ज़रूर ही उसके पास बाइक है। He must have a bike. तो यहाँ पर आप देखेंगे हैव जब as a main verb पास होने के सेंस में यूज़ होती है तो वहाँ पर आपको ये ऑब्जेक्ट नज़र आ रहे हैं, तो इसके बाद कोई आपको वर्ब यहाँ पर काम क्रिया नज़र नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है, ठीक है।
ज़रूर उसके पास मोबाइल है, he must have mobile, he must have mobile, he must have a brother, ज़रूर ही उसके एक भाई है। He must have your laptop, ज़रूर ही उसके पास तुम्हारा लैपटॉप है। ज़रूरी क्या है, निश्चित ही तुम्हारा लैपटॉप उसके पास है, तो he must have your laptop. तो मस्ट हैव यानी कि ज़रूर पास है के सेंस में या ज़रूर पास होगा के सेंस में। may have ज़रूर नहीं आएगा, यहाँ पर आएगा शायद, ठीक है, शायद पास है या शायद पास होगा, ज़रूर का सेंस देगा। मस्ट और हैव का मतलब पास होना, तो अलग-अलग करके भी आप इनको देख सकते हैं। मस्ट का आप अलग सेंस लेंगे, हैव का टू बी के सेंस में अलग लेंगे, तो आपको समझ में आ जाएगा बहुत ही ईजी तरीके से। शुड हैव, अब शुड का आप यूज़ करते हैं प्रेजेंट में कोई एडवाइस देते हैं, प्रेजेंट में एडवाइस सलाह के लिए आप शुड का इस्तेमाल करते हैं, करेक्ट है। अब हैव का यूज़ मैंने यहाँ पर आपको शुरू में बताया, To have यानी पास होना, पास होना, किसी के पास कुछ पास है तो ऐसे सेंस में हैव का यूज़ करते हैं। तो शुड चाहिए के सेंस में आ जाएगा हिंदी में, और हैव पास है तो पास होना चाहिए, तो शुड हैव मिलके बन जाएगा कि किसी के पास होना चाहिए। तो एडवाइस के तौर पर आप शुड हैव का यूज़ कर सकते हैं और फिर ऑब्जेक्ट लगा देते हैं यहाँ पर। जैसे कि ही शुड हैव मनी, उसके पास क्या होनी चाहिए, पैसे होने चाहिए, ठीक है, ऐसी सलाह के तौर पे आप इस शुड हैव का यूज़ कर सकते हैं। He should have a car, उसके पास कार होनी चाहिए, उसके पास बाइक होनी चाहिए, उसके पास मोबाइल होना चाहिए, उसके एक भाई होना चाहिए, उसके पास तुम्हारा लैपटॉप होना चाहिए। ऐसे सेंस में he should have a bike, उसके पास बाइक होनी चाहिए। ही शुड हैव मोबाइल, उसके पास मोबाइल होना चाहिए। He should have a brother, उसके पास उसके भाई होना चाहिए। ज़रूरी नहीं कि पास है का सेंस दे, तो वो स-, आ, पास है ही बोले हिंदी में, सेंस आना चाहिए। He should have a brother, उसके भाई होना चाहिए। He should have your laptop, उसके पास तुम्हारा लैपटॉप होना चाहिए। तो शुड हैव यानी कि पास होना चाहिए, एज अ एडवाइस के तौर पर आप शुड हैव का यूज़ कर सकते हैं। शुड हैव के बाद यहाँ पर आपको ऑब्जेक्ट लिखना है, कोई मेन वर्ब या वर्ब का यूज़ नहीं करेंगे, क्रिया नहीं लगेगी। प्रेजेंट में एडवाइस देते हैं तो शुड हैव पास होना चाहिए था के सेंस में। शुड हैव हैड और फिर ऑब्जेक्ट आ जाएगा। पास्ट एडवाइस के लिए पास होना चाहिए था, ऐसे सेंस में आ जाएगा कि पास होना चाहिए था यानी शुड हैव हैड. तो था आ रहा है ना, पास्ट की बात हो रही तो हैड लग गया हैव के बाद। प्रेजेंट में आपने शुड हैव का यूज़ किया, तो बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो। शुड हैव का यूज़ अलग होता है वर्ब के साथ। यहाँ पर हम ऑब्जेक्ट की बात कर रहे हैं, पास होने का सेंस है, To have verb है, तो ये थोड़ा अलग टॉपिक है, तो कंफ्यूज बिल्कुल ना हो। तो अलग-अलग यूजेस है हैव का as a main verb, as a helping verb, तो कंफ्यूज बिल्कुल ना हो। तो पास्ट एडवाइस के लिए पास होना चाहिए था। देखें sentences, He should have had money, उसके पास पैसे होने चाहिए थे, उसके पास कार होनी चाहिए थी, उसके पास बाइक होनी चाहिए थी, उसके पास मोबाइल होना चाहिए था, उसके एक भाई होना चाहिए था, उसके पास तुम्हारा लैपटॉप होना चाहिए था। तो हैड लग रहा है शुड हैव के बाद आप देख रहे हैं सारे सेंटेंसेस में, तो था की फीलिंग आ जाएगी, था का सेंस आ जाएगा। He should have had money, उसके पास पैसे होने चाहिए थे। Past advice, he should have had a car, उसके पास कार होनी चाहिए थी। He should have had, he should have had a bike, उसके पास बाइक होनी चाहिए थी। He should have had mobile, उसके पास मोबाइल होना चाहिए था। He should have had a brother, उसके पास ब्रदर, उसके पास नहीं, उसके एक भाई होना चाहिए था। पास वाली फीलिंग नहीं आ रही है, फीलिंग वही है, मतलब ज़रूरी नहीं है कि हम हिंदी में पास है बोले, यानी है के सेंस में भी आप लेंगे इसको, तो बिल्कुल कंफ्यूज ना हो। He should have had your laptop, उसके पास तुम्हारा लैपटॉप होना चाहिए था, चाहिए था, पास होना चाहिए था। पास्ट एडवाइस के लिए आपने शुड हैव हैड का यूज़ कर लिया और फिर यहाँ पर आपने यूज़ किया शुड हैव। शुड हैव के बाद यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कोई ना कोई ऑब्जेक्ट आ रहा है, हैव का सेंस आ रहा है। अगर यहाँ पर वर्ब आती है तो मतलब कुछ और हो जाता है। तो इस तरीके से आप शुड हैव के साथ फिर ऑब्जेक्ट लगा दें, पास होना चाहिए। मस्ट हैव यानी ज़रूर पास है या ज़रूर पास होगा, दोनों मीन निकलेंगे इसके, ज़रूर पास है या पास होगा, ज़रूर पास होगा तो मस्ट हैव आ जाएगा। फिर है यहाँ पर may हैव, शायद पास है या फिर शायद पास होगा, तो शायद वाली फीलिंग आएगी। मे की जगह माइट का भी यूज़ कर सकते हैं, शायद ही वाली फीलिंग आती है उसमें, यानी उसमें थोड़ी लेस पॉसिबिलिटी हो जाती है, कम संभावना होती है कि शायद ही उसके पास है या शायद ही उसके पास होगा। तो इस तरीके से आप अलग-अलग तरीके से हैव का यूज़ कर सकते हैं। प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर में तो करते ही करते हैं, लेकिन मॉडल्स के साथ जब यूज़ करते हैं तब क्या इनका सेंस बन जाता है, कैसे इनको ट्रांसलेट किया जाता है, कैसे इनको बोला जाता है, ये आपने सीखा। तो इसके साथ आप अगर प्रैक्टिस करेंगे ना, काफ़ी सारे सेंटेंसेस खुद से बनाएंगे, जो भी आपके पास है या किसी और के पास है, सब्जेक्ट चेंज कर दें और फिर प्रैक्टिस करें।